अब यूपी में Traffic Rules को तोड़ने वालों के निरस्त होंगे License. सुनकर आपको हैरानी जरूर होगी। तो चलिए इस खबर में हम आपको देंगे पूरी जानकारी और कैसे आप अपना License बचा सकते हैं उसके बारे में जानिए। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अनुषी गुप्ता और आप देख रहे हैं Bharat Express उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में होने वाली सड़क दुर्घटनाओं में 50% कमी लाने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश के क्रम में बार-बार ट्रैफिक रूल तोड़ने वालों से प्रशासन अब सख्ती से निपटेगा। किसी भी चालक का लगातार तीन बार से अधिक चालान होने पर उसका ड्राइविंग License निरस्त किया जाएगा और इसके बाद भी ट्रैफिक रूल का उल्लंघन करने पर वाहनों का पंजीयन निरस्त किया जाएगा। यूपी की सड़कों पर लगातार हो रहे हादसों से निजात दिलाने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने नई रणनीति अपनाई है। मुख्य सचिव दुर्गाशंकर मिश्र ने बुधवार को 15 से 31 दिसंबर तक मनाए जाने वाले सड़क सुरक्षा सप्ताह की समीक्षा के दौरान इस संबंध में सख्त निर्देश दिए हैं। यूपी के मुख्य सचिव दुर्गाशंकर मिश्रा ने बुधवार को उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में जिलाधिकारियों और मंडलायुक्तों के साथ बैठक में सड़क सुरक्षा को लेकर जागरूकता फैलाने समेत कई विषयों पर वीडियो कांफ्रेंसिंग के माध्यम से चर्चा भी की है। बैठक में ऐसी घटनाओं में एक बड़ा कारक तेज रफ्तार में गाड़ी चलाना माना गया है। कॉमर्शियल चालकों के लिए हेल्थ कार्ड अनिवार्य रूप से जारी किए जाएं। ओवरलोडिंग को टास्क फोर्स द्वारा रोका जाए। उन्होंने कहा कि सभी मंडल व जिलों में सड़क सुरक्षा समिति की बैठकें अनिवार्य रूप से करें। जिलों में उपलब्ध क्रिटिकल केयर फैसिलिटी का भी समय-समय पर निरीक्षण करें ताकि सड़क दुर्घटना से प्रभावित व्यक्तियों को जिले में ही तत्काल उपचार मिल सके। बैठक में ये तय हुआ कि तेज रफ्तार में गाड़ियां चला रहे लोगों का मानक के ऊपर जाने पर चालान किया जाए। वहीं तीन बार से अधिक चालान होने पर License को ही निरस्त कर दिया जाए। यह नियम बनाया जाएगा और अगर उसके बाद भी चालक नहीं मानते हैं तो उनके वाहनों का पंजीकरण भी निरस्त कराया जाएगा। मुख्य सचिव दुर्गाशंकर मिश्रा ने सभी 75 जिलों के जिलाधिकारियों को 18 मंडलों के मंडलायुक्तों के साथ वीडियो कांफ्रेंसिंग के माध्यम से बात की थी। इस दौरान over speeding, wrong side driving, drink and drive और मोबाइल फोन का प्रयोग करना सड़क दुर्घटनाओं का एक बड़ा कारण माना गया है। मुख्य सचिव ने इसमें कमी लाने के लिए जागरूकता फैलाने की बात कही है। उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि 15 से 31 दिसंबर तक सड़क सुरक्षा पखवाड़ा आयोजित किया जाए, जिसमें लोगों को जागरूक किया जाएगा। उन्होंने कहा कि ये एक संवेदनशील और महत्वपूर्ण मुद्दा है, इस पर सभी कमिश्नर और डीएम गंभीरता से काम करें। मुख्य सचिव ने अधिकारियों को निर्देशित किया है कि सड़क दुर्घटनाओं से प्रभावित व्यक्तियों को समय से उपचार मिल सके, इसका भी ध्यान रखा जाए। उन्होंने अधिकारियों को जिले में मौजूद क्रिटिकल केयर फैसिलिटीज का निरीक्षण करने को कहा है, जिससे लोगों को सही इलाज मिल सके। उन्होंने ये भी कहा है कि आपदा मित्रों को सड़क दुर्घटनाओं में घायल व्यक्तियों को बचाने के लिए ट्रेनिंग दी जाए, जिससे लोगों की जान बचाई जा सके। लगातार बढ़ रहे हिट एंड रन के मामले में लोगों की जा रही जान को ध्यान में रखते हुए मुख्य सचिव ने ये बैठक ली है।
इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी यूपी की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Bharat Express उत्तर प्रदेश। नमस्कार।